जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपका teacher Shahbaz. Welcome to our class. आज हम Mathematics Grade 7 के स्टूडेंट्स बात करेंगे। देखते हैं Mathematics Grade 7 स्टूडेंट्स, हमारा जो यूनिट है वो 4 है। Name of the unit is rate, ratio and percentage. Rate, ratio and percentage students आज हम डिस्कस करेंगे इस यूनिट के अंदर। लेकिन आज का अगर हम अपना एसएलओ देखेंगे स्टूडेंट्स, आज का हमारा एसएलओ जो है the concepts of income tax, property tax, general sale tax and value added tax. ये हमारा स्टूडेंट्स आज का हमारा एसएलओ है। इसमें हम चार चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं एसएलओ में। एक तो हमारा इनकम टैक्स क्या है, property tax and then general sale tax या वैल्यू एडेड टैक्स। लेकिन हम दो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करेंगे। एक तो हम प्रॉपर्टी टैक्स और जनरल सेल टैक्स के ऊपर जो है हम फोकस करेंगे आज के इस एसएलओ में। तो देखते हैं सबसे पहले स्टूडेंट्स प्रॉपर्टी टैक्स क्या है और जनरल सेल टैक्स क्या है। Property tax, the amount of money that is received on the property is called property tax. This is provincial tax paid on value of property. The tax rate vary province to province. Basically students मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपका प्रॉपर्टी टैक्स होता है, जब आप कोई भी प्रॉपर्टी सेल या परचेज करते हैं तो उस वक्त जो आपको टैक्स उस प्रॉपर्टी के ऊपर होता है वो आपको गवर्नमेंट को पे करना होता है, तो इसको प्रॉपर्टी टैक्स कहते हैं। अब स्टूडेंट्स ये आपका जो सूबे होते हैं यानी प्रोविंस होते हैं उनके अकॉर्डिंग आपका वेरी करता है। जैसे हमारे हम पाकिस्तान की बात करें तो अगर हम सूबा पंजाब की बात करते हैं, सिंध का करते हैं, तो हर एक सूबा की प्रॉपर्टी के ऊपर अपना अपना टैक्स जो है वो लगाया हुआ है कि अगर आप सेल या परचेज़ करते हैं तो इतनी अगर अमाउंट की प्रॉपर्टी होगी तो इतना टैक्स होगा। नेक्स्ट स्टूडेंट आपका जीएसटी है। ये तो आप लोगों को वैसे ही पहले थोड़ा बहुत मालूम होगा जीएसटी क्या होता है, जनरल सेल टैक्स। स्टूडेंट्स आप कोई भी चीज़ खरीदते हैं मार्केट से तो उसके ऊपर आपका जीएसटी राइट होता है। जब आप प्राइस की बात करते हैं कि इसकी इतनी प्राइस है तो वहाँ जीएसटी आपका मेंशन होता है। इसे जनरल सेल टैक्स कहते हैं। यानी कोई भी चीज़ जब आप सेल करते हैं तो उसके ऊपर जो गवर्नमेंट ने टैक्स लगाया होता है, अमूमन पाकिस्तान के अंदर अभी हम बात करें तो तकरीबन 17% जीएसटी है। यानी कोई भी चीज़ आप बाय करते हैं, यानी 100 रुपये की चीज़ है तो उसमें से 17 रुपये जो है वो गवर्नमेंट को जाते हैं। तो देखते हैं इसकी डेफिनेशन को। The amount of money paid by buyer to seller on the sale price an item is called general sale tax. यानी जब आप कोई चीज़ खरीदते हैं तो आप जो बायर जो होता है, जो सेल करने वाला होता है, उसको जो अमाउंट देता है उसके अंदर ही आपका टैक्स एडेड होता है, जिसको आप क्या कहते हैं, जीएसटी कहते हैं।
देखते हैं स्टूडेंट्स प्रॉपर्टी टैक्स का कुछ क्वेश्चंस जो हैं। अब सिंपली जब हम प्रॉपर्टी टैक्स की बात करते हैं तो जैसा मैं कह रहा हूँ कि हर प्रोविंस के अंदर अपना एक टैक्स होता है, लेकिन एक क्वेश्चन है, हम देखते हैं कि अगर इतनी अमाउंट हो, इतना टैक्स हो तो कितनी अमाउंट टैक्स की बनेगी। स्टूडेंट्स एग्जांपल के अंदर ये है कि फाइंड द प्रॉपर्टी टैक्स। आप प्रॉपर्टी टैक्स निकालना चाहते हैं ऑन द प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के ऊपर, जबकि प्रॉपर्टी आपकी इतनी अमाउंट की है, यानी आपके ये टोटल अमाउंट कितनी बनती है, 80 लाख, यानी 80 लाख की प्रॉपर्टी है। यानी फॉर एग्जांपल आप कोई ज़मीन ले रहे हैं या कोई प्लॉट ले रहे हैं, वो 80 लाख का है, उसके ऊपर जो रेट है टैक्स का वो 0.7% है। तो ये देखना है कि 0.7% स्टूडेंट जो हमारा है उसका कितना अमाउंट बनेगा। देखते हैं स्टूडेंट्स सोल्यूशन के अंदर अगर स्टूडेंट्स हम देखें तो सबसे पहले हमारी टोटल अमाउंट कितनी है, 80 लाख। 80 लाख के ऊपर हम टैक्स रेट जो है वो 0.7 है। हम पे एबल टैक्स यानी 0.7 ऑफ 80 लाख, बेसिकली जब आप परसेंट की बात करें तो आउट ऑफ 100, 0.7 आउट ऑफ 100 यानी 1 ओवर 100 इंटू 80 लाख। जब हम सिंप्लीफाई करेंगे, सिंप्लीफाई 2020 से कैंसिल आउट, 1010 से कैंसिल आउट, 7 को मल्टीप्लाई करेंगे 8000 के साथ, तो स्टूडेंट्स हमारा 56,000 आ गया। सिंपली हम ये कह रहे हैं कि अगर 80 लाख की प्रॉपर्टी है, हम सेल कर रहे हैं या परचेज कर रहे हैं, तो उसके ऊपर जो टैक्स है वो 0.7% है, तो उस टैक्स की अमाउंट फाइंड आउट करनी है तो 0.7% जो है आउट ऑफ 80 लाख स्टूडेंट्स हम अगर निकालेंगे तो बेसिकली हम 0.7 को 80 लाख के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। सिंप्लीफाई करने के बाद हमारी जो अमाउंट निकली दैट इज़ 56,000। तो इतना बेसिकली टैक्स आपको गवर्नमेंट को पे करना होगा। जनरल सेल टैक्स जैसे स्टूडेंट डेफिनेशन तो हम देख चुके हैं, बट देखते हैं इसको एग्जाम्पल के अंदर। एग्जाम्पल के अंदर अ फैक्ट्री प्रोड्यूस शैम्पू, एक फैक्ट्री जो है वो शैम्पू प्रोड्यूस करती है। The cost of production per thousand millilitre, यानी एक हज़ार मिलीलीटर के ऊपर जो उनकी कॉस्ट आती है दैट इज 950 रुपीज़। यानी अगर आप 1000 एम एल जो है शैम्पू प्रोड्यूस करते हैं तो उसकी अमाउंट आपको जो प्राइस आती है वो आपकी कितनी है, 950 rupees. What will be the selling price after including GST, यानी जीएसटी को ऐड करने के बाद कितने का वो शैम्पू जो एक बॉटल है जो 1000 एम एल की है वो कितने की हमें सेल करनी होगी जीएसटी ऐड करके। स्टूडेंट मैंने आपको ऑलरेडी बताया है पाकिस्तान में अगर हम जीएसटी की बात करें तो वो 17% है। तो बेसिकली जो शैम्पू की अमाउंट है हम ये करेंगे तो इसका 17% फाइंड आउट करेंगे, जो अमाउंट निकलेगी वो 950 में ऐड करेंगे तो आप जो शैम्पू की 1000 वाली वन थाउज़ेंड एम एल वाली जो भी बोतल होगी उसके ऊपर आपको इतनी प्राइस मेंशन करनी होगी जीएसटी ऐड करके। तो देखते हैं students, simply manufacturing cost of the shampoo, यानी कितने का शैम्पू जो है, जो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वो कितनी है। तो जैसे कि स्टूडेंट्स हम बता चुके हैं ऑलरेडी एग्जांपल के अंदर कि वो 950 है। अब जीएसटी मैंने बताया कि पाकिस्तान में 17 परसेंट है, ये आपका 17 परसेंट। अब पेएबल टैक्स यानी कितना टैक्स पे करना होगा, तो 17 परसेंट ऑफ 950, तो परसेंट आउट ऑफ 100 यानी 17 ओवर 100 मल्टीप्लाई बाय 950। स्टूडेंट जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 161, 161.5। ये हमारा जीएसटी निकला है, यानी इतनी अमाउंट पे 950 पे ये आपका क्या है जीएसटी। तो जब आपने प्राइस के अंदर ऐड करना है तो प्राइस एडिंग जीएसटी, तो 950 में हम स्टूडेंट्स क्या करेंगे 161.5 ऐड करेंगे, तो बेसिकली स्टूडेंट्स आपको 1111.5 ये हमारी क्या आ जाएगी स्टूडेंट जीएसटी को ऐड करने के बाद 1000 एमएल का जो भी शैम्पू या कोई भी आपका चीज़ है, तो इतना जीएसटी ऐड करने के बाद सिंपली स्टूडेंट्स हमारी अमाउंट है, यानी हमें एक हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये का वो शैम्पू बेचना होगा, जबकि उसके अंदर हम कितना जीएसटी भी ऐड कर रहे हैं 17%। तो जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उसको सिंपली 950 रुपीज़ जाएंगे, जो ऊपर वाली अमाउंट है जो कि 161.5 रुपीज़ है, ये आपकी गवर्नमेंट को जाएंगे, जीएसटी है जनरल सेल टैक्स। स्टूडेंट्स अगर क्लास वर्क की बात करें तो ये आपके क्वेश्चंस हैं आपके सामने, आपने ऑन द सेम लाइन जिस तरह हम जीएसटी की बात कर रहे हैं तो 17% है, आप रीड करें और आप लोगों ने सॉल्व करना है। अगर होमवर्क की बात करें तो ऑन द सेम लाइन एक क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको इसका बता देता हूं कि बेसिकली इसमें हम टैक्स नहीं निकाल रहे कि इतना टैक्स फाइंड आउट करना, मैं बस रीड आउट करके बता देता हूं आपको। जैन है, उसने इतना टैक्स पे किया है, जबकि प्रॉपर्टी उसकी कितनी थी, इतनी वर्थ की प्रॉपर्टी थी, उस पर इतना टैक्स पे किया है, तो हमें ये बताना है कि जो टैक्स है उसने बेसिकली कितना परसेंट टैक्स जो है वो इस प्रॉपर्टी के ऊपर लगा, जबकि अमाउंट हमें कितना है पच्चीस हज़ार रुपया। तो ये आप लोगों ने खुद फाइंड आउट करना है। अगर स्टूडेंट्स हम रिसोर्सेज की बात करें तो first one is the worksheet and second one is the Question Bank and third one is Lesson Plan and fourth one is the PowerPoint Presentation जो लेक्चर मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ। तो ये तमाम चीज़ें स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में लिंक में आपको मिल जाएगी, आपने Worksheet and Question Bank को भी ज़रूर सॉल्व करना है। ये था आज का हमारा लेक्चर जिसमें हमने जीएसटी पढ़ा और प्रॉपर्टी टैक्स पढ़ा। आई होप सो आप लोगों ने गेन किया होगा। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़ एंड थैंक यू।